अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों। Welcome back after the break. So in this lecture we will discuss the topic Angleproperties and circle properties. पहले हम सारे Angleproperties के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे पास्ट पेपर P1 के, एंड then फिर सर्कल प्रॉपर्टीज की तरफ जाएंगे। ओके, अच्छा जी, Angleproperties में जो सबसे पहले है रेगुलर और इरेगुलर पॉलीगॉन का फर्क, वो आपको पता होना चाहिए। रेगुलर पॉलीगॉन के लिए, regular polygon is a polygon, polygon means closed shape. Regular polygon is a polygon which is having all its sides equal and all its angles equal. All its sides and angles are congruent, equal, एक जैसे होंगे सारे sides और सारे angle एक जैसे होंगे। Such type of shape, such type of polygon is said to be regular polygon. और irregular polygon कोई भी closed shape जिसके दो से ज्यादा side हो और, uh, different side हो, different angle हो, तो वो irregular polygon हो जाएगा। Okay, now उसके बाद इंटीरियर एंगल के बारे में बता रहा है। पॉलीगॉन में इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल की कंडीशन है, मैं दोनों कंडीशन से इस आंसर को निकाल के आपको बताऊंगा। ठीक है, the form, फॉर्मूले से पहले sum of interior and exterior angle, sum of interior and exterior angle is always equal to 180 degree. मैं यहां पे मेंशन कर देता हूं, sum of interior and exterior angle is equals to 180 degree. Okay, so अगर इसका interior angle 175 है तो exterior क्या होगा? If its interior angle is equals to 175 तो exterior क्या होगा?
Five.
5. Excellent. अगर interior angle 175 है तो exterior angle होगा 5, because sum of interior and exterior angle is equals to 180 degree. Now, the formula for finding out the interior angle is equals to n minus 2 into 180 over n. This is the formula for finding out an interior angle of a regular polygon. And the formula of finding out an exterior angle of a regular polygon is 360 upon n. अब ये दोनों कंडीशन है आपके पास। Now it's up to you कि आप इसको इंटीरियर एंगल के थ्रू सॉल्व करें या एक्सटीरियर एंगल के थ्रू आप n की वैल्यू निकालें। N means number of sides of a polygon. N मतलब है number of sides of a polygon. तो हम इसको एक्सटीरियर एंगल के थ्रू भी निकालते हैं और इंटीरियर एंगल के थ्रू भी निकालते हैं। फ्रैक्शन खत्म किया सबसे पहले।
N is equal to 5 7 is 35, remaining 1, 5 2 is 10. So there are 72 sides in a polygon which is having one interior angle 175 degree. अगर मैं यहाँ से निकालूंगा, यहाँ से भी सेम आंसर आएगा। पहले फ्रैक्शन खत्म करता हूँ। 175 n, 180 ब्रैकेट मल्टीप्लाई करते हैं, ब्रैकेट को ओपन करते हैं, 180 n, 180 टाइम्स 2 360, 360 यहाँ आके प्लस 360 हो गया, 175 वहां जाके माइनस 175 हो गया। 360 is equals to 5n, 360 upon 5 is equal to n, same answer, n is equal to n is equal to 72. तो इट्स अप टू यू, आप दोनों में से कोई भी एक मेथड अप्लाई कर सकते हैं। ओके मेरे प्यारे बच्चों, तो अगर आपके पास इंटीरियर एंगल गिवन है तो आप इंटीरियर एंगल के फॉर्मूले से भी आप एन मालूम कर सकते हैं और एक्सटीरियर एंगल के फॉर्मूले से भी आप एन नंबर ऑफ साइड्स मालूम कर सकते हैं। नाउ इसके कुछ क्वेश्चन और जो इंटीरियर एंगल एक्सटीरियर एंगल से रिलेट होंगे, पहले वो डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, अब ये सवाल है, what is mean by pentagon? What is mean by pentagon मेरे प्यारे बच्चों?
Five sided shape.
Five sided shape. Pentagon means five sided polygon, five sided closed shape, five sided shape. Out of five angles, five sided shape तो उसके एंगल भी फाइव होंगे। Out of five angles, four angles of 2x and one angle of x. Okay, अब जैसे आपको पता है कि ट्रिग्नोमेट्रिक ट्राइंगल के एंगल्स का सम 180 होता है, क्वाड्रिलेटरल के एंगल का सम 360 होता है। तो अ, अब अगर फाइव साइडेड शेप आ गई या सिक्स साइडेड शेप आ गई या सेवन साइडेड शेप आ गई या ट्वेंटी साइडेड शेप आ गई या बड़ा कोई पॉलीगॉन आ गया, तो उसमें आप सम ऑफ एंगल कैसे निकालेंगे? अब पांच एंगल्स हैं, पांचों का सम क्या होगा? तो उसके लिए फॉर्मूला है sum of all interior angles of a polygon is equals to n minus 2 into one eighty. अब पेंटागन है तो पेंटागन का मतलब five sided shape, five minus two into one eighty, three into one eighty, answer will be five forty. तो इन पाँचों एंगल का जो सम होगा वो क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों? 540। अब वो पाँच एंगल क्या हैं? एग्जामिनर बता रहा है कि चार एंगल्स जो हैं वो टू एक्स हैं, एक एंगल जो है वो एक्स है। इन पाँचों एंगल का जो सम है that is equal to 540। Now अब आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं x, four times two eight x plus x is equal to 540, nine time x is equal to 540, x is equal to 540 divided by 9, x 9 6 54, 0 का 0, x is equal to 60 degree. Any confusion मेरे प्यारे बच्चों? एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों?
No sir.
अगर इसी की जगह हेक्सागोन होता तो मैं एन की जगह 6 लिखता, हेप्टागोन होता तो एन की जगह 7 लिखता। अगर हेक्सागोन होगा तो hexagon mean six sided shape, अगर हेप्टागोन होगा heptagon means seven sided shape, अगर ऑक्टागोन होगा octagon means eight sided shape, अगर नोनागोन होगा तो nonagon means nine sided shape, अगर डीकागोन होगा डीकागोन मतलब टेन साइडेड शेप। इसके अलावा जो भी होगी शेप उसके साइड्स गिवन होंगे। क्वाड्रिलेटरल का मतलब फोर साइडेड शेप होता है, वो आप लोगों को पता है। अच्छा जी, second part of the question, B part, A B C D and E B C F are two identical regular n-sided polygon, are parts of two identical regular n-sided polygon. ये पॉलीगॉन का कुछ चार साइड गिवन है, A B C D A तीन साइड गिवन है, ठीक है, और ई बी सी एफ, तो ये कुछ हिस्सा गिवन है पॉलीगॉन का, रेगुलर पॉलीगॉन है, क्वेश्चन में मेंशन है, एन साइडेड पॉलीगॉन है। They are asking to calculate the value of N, मतलब बोल रहे हैं इसका एंगल क्या होगा, इसके साइड्स कितने होंगे, एंगल तो एंगल तो निकाल लेंगे हम लोग, इसके साइड कितने होंगे, एन मतलब एन साइडेड पॉलीगॉन मतलब N means number of side, N means number of sides, ठीक है। आइडेंटिकल मतलब दोनों एक जैसे हैं, दोनों एक जैसे रेगुलर पॉलीगॉन है, आइडेंटिकल मतलब दोनों एक जैसे रेगुलर पॉलीगॉन है, तो दोनों का इंटीरियर एंगल सेम होगा। अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा। ओके, तो इससे मैं एक एंगल निकाल लूँगा आसानी से, एक interior angle x plus x plus thirty, angle at a point, सारे एंगल का सम एक पॉइंट पे वो होता है 360। Angle at a point is equal to 360, sum of all angles at a point is equal to 360। X is equal to 165। ठीक है, तो ये एक एंगल, एक एंगल आ गया, इंटीरियर एंगल 165। अगर एक इंटीरियर एंगल 165 है तो मैंने आपको इंटीरियर एंगल के थ्रू भी निकाला है, नंबर ऑफ साइड और एक्सटीरियर एंगल के थ्रू भी। अगर एक एंगल 165 है तो इसका एक्सटीरियर एंगल क्या होगा? क्या होगा एक्सटीरियर एंगल? क्या होगा एक्सटीरियर एंगल? बोलो। 15। बोलते रहा करो, सो, सो नहीं जाया करो। ठीक है, आप इसको ऐसे भी कर सकते थे कि दोनों पॉलीगॉन आइडेंटिकल है तो जो 30 है उसको दो बराबर हिस्सों में तोड़ दो, 15 15 में तोड़ दो। इसको ऐसे भी कर सकते थे आप लोग। ठीक है, दोनों तरीकों से कर सकते हो। तो आपको इस पॉलीगॉन का एक्सटीरियर एंगल पता है, मैं एक्सटीरियर एंगल के थ्रू निकाल रहा हूं, वो आसान तरीका है। Exterior angle of a regular polygon is equal to 360 upon n. Exterior angle of a regular polygon is equals to 360 upon n. अब एक्सटीरियर एंगल 15 है, 360 अपॉन 15 किसके इक्वल होगा? It's 24 sided regular polygon. कितने साइड थे इसके पॉलीगॉन के जो ऊपर गिवन है? इसकी 24 साइड है। तो इस तरह से आप लोग निकालेंगे, चेक कर लें। एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों?
सर ये थोड़ा सा रिपीट कर दें।
ठीक है, देखो बेटा, सर ये रिकॉर्डिंग आप कहाँ पोस्ट कर, बेटा अभी थोड़ी देर में पोस्ट करूँगा या शाम में पोस्ट करूँगा, यूट्यूब पे ही पोस्ट करूँगा ऑब्वियसली, और कहाँ पोस्ट करूँगा। ये जो दो पॉलीगॉन है A B C D E B C F, ये दोनों आइडेंटिकल हैं, मतलब एक जैसे हैं, और क्या है, रेगुलर एन साइडेड पॉलीगॉन है, ठीक है, मतलब इसके तमाम साइड और तमाम एंगल बराबर है, तो इसके तमाम साइड और एंगल बराबर है तो इसका एक्सटीरियर एंगल भी बराबर होगा। तो मैं इसका अगर एक्सटीरियर एंगल को डिवाइड करूं, और आसान कर देता हूं सवाल को, मार्क्स चेक करता हूं कितने, दो मार्क्स हैं, और आसान कर देता हूं सवाल को। तो थर्टी को दो बराबर हिस्सों में तोड़ दो क्योंकि दोनों आइडेंटिकल हैं। बात समझ में आ रही है? दोनों अगर आइडेंटिकल है तो थर्टी दो बराबर हिस्सों में टूटेगा। बेटा समझ में आई बात?
जी सर।
अच्छा जी, अब आपको एक्सटीरियर एंगल पता चल गया कि an exterior angle is equal to 15 degree. अब आपने नंबर ऑफ साइड मालूम करना है एक्सटीरियर एंगल का, तो एन एक्सटीरियर एंगल का क्या फॉर्मूला, कोई कौन बताएगा मुझे? रेगुलर पॉलीगॉन का एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होता है? An exterior angle of a regular polygon is equals to 360 divided by n. Very good. अब आपको n की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको एक्सटीरियर एंगल पता है 15 है, 360 divided by n, cross multiply करें और n की वैल्यू निकाल लें। जब डिवाइड करेंगे 15 टाइम्स 1, 15 टू ज़ा 36, 15 टू ज़ा 30, रिमेनिंग 6, 60, 15 4 ज़ा, तो n is equal to 24। Any confusion मेरे प्यारे बच्चों? हमारा समझ में आ गई बात?
जी सर।
ठीक है, और किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम? एक ये सवाल है, ये भी Angleproperties का है। Third example, A B and D E is parallel, statement पढ़ ली मैंने। A B and D E is parallel, ये पैरेलल है, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? ये पैरेलल है। मैं इस लाइन को अगर एक्सटेंड करता हूँ, मालूम करना है कह रहा है B C D, B C D मतलब ये वाला एंगल, ये एक्स मालूम करना है। अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करता हूँ, पैरेलल लाइन को, तो हमने पढ़ा है कि पैरेलल लाइन के इंटीरियर एंगल का सम, पैरेलल लाइन के इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है? कितना होता है? बोलो मेरे प्यारे बच्चों, पैरेलल लाइन के इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है?
180।
180। सम ऑफ इंटीरियर एंगल, अगर you means U shape बन जाए आपके पास पैरेलल लाइन से, तो इनके इंटीरियर एंगल का सम, जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये ए है और ये बी है, तो A plus B is equal to 180 degree. For example अगर पैरेलल लाइन चाहे ऐसे ही क्यों ना हो, अगर ये ज्वाइन कर रहा है ट्रांसवर्सल, तो इनके जो इंटीरियर एंगल है, फॉर एग्जांपल ये एक्स है, ये वाई है, इन दोनों का जो सम होगा वो हमेशा क्या होगा? 180 होगा। तो अगर ये 143 है तो ये हो जाएगा 37, ठीक है, यू शेप बन गया इस तरह से। ये 143 था तो ये हो गया 37। ओके, अब ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है, ये 37 है, ये भी 37 होगा। जब दो लाइन आपस में इंटरसेक्ट करती हैं तो उनके जो ऑपोजिट एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं। उसके आगे रीजन आता है, they are vertically opposite angle and vertically opposite angles are always equal. ठीक है, उसके बाद ये जो लाइन है, इस लाइन को कहते हैं adjacent angles on a straight line. अब अगर ये 114 है तो ये कितना होगा, कौन बताएगा मुझे? Sum of adjacent angle on a straight line is equal to 180। अब 114 है तो ये कितना होगा? 66। वेरी गुड अम्मार। ओके, अब आपको इस ट्रायंगल के दो एंगल पता च-, पता चल गए हैं, 66 प्लस 37 प्लस एक्स जो मालूम करना है इज इक्वल टू 180। अब आप एक्स की वैल्यू निकाल लो, 180 minus 103, x is equal to 77। Any confusion मेरे प्यारे बच्चों?
No sir.
अगर यही एग्जामिनर बोलता फाइंड रिफ्लेक्स एंगल बीसीडी, तो इसका रिफ्लेक्स एंगल क्या होगा? अगर एग्जामिनर बोलता कि फाइंड रिफ्लेक्स एंगल बीसीडी, तो इसके जो पीछे एंगल होता है जो 180 से बड़ा होता है इन दोनों एंगल्स में से, वो रिफ्लेक्स एंगल कहलाता है। अब रिफ्लेक्स एंगल कैसे आता है? 360 में से x माइनस कर दो, 360 में से 77 माइनस कर दो, आपका जो आंसर आएगा वो रिफ्लेक्स एंगल होगा। अगर बोले तो रिफ्लेक्स एंगल की डेफिनेशन ये है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं, नहीं होइएगा रिफ्लेक्स एंगल के बारे में। ओके, एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? बोलो।
No sir.
नहीं सर।
एक और एग्जांपल, एग्जांपल नंबर फोर, फोर है या फाइव है, एग्जांपल नंबर फोर फॉर एग्जांपल। चलो पहले स्टेटमेंट पढ़ें, पहले स्टेटमेंट पढ़ें। ये एरो रिप्रेजेंट कर रहा है द टू लाइंस आर पैरेलल, यहाँ भी मेंशन है, ठीक है। उसके बाद बी सी और बी ई इक्वल है, वो रिप्रेजेंट कर रहा है क्या? वो रिप्रेजेंट कर रहा है ये लाइन जो बनी होती है ये बताती है इस ट्राइंगल में ये दो साइड कॉन्ग्रेंट है, दो साइड एक जैसे हैं, ठीक है। पहले आपने क्वेश्चन को रिफ्लेक्स एंगल कहते हैं बेटा, उसके जो इनवर्स रिवर्स पे जो एंगल होता है, मतलब किसी भी एंगल के साथ दो एंगल बनते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ये एंगल बना रहे हो, ये एंगल है 120, तो इसके पीछे भी एक एंगल है दिस वन। अब 360 में से 120 माइनस किया 240, अब इनमें से जो 180 से बड़ा होगा वो रिफ्लेक्स होगा। ओके ओके, अच्छा जी। ना ये मैंने स्टेटमेंट नोट कर ली है कि एक इसमें आइसोसेलेस ट्रायंगल है और दो लाइन इसमें पैरेलल हैं। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी के through if two sides are congruent, अगर दो साइड एक जैसे हैं तो उनके जो ऑपोजिट एंगल होते हैं, जैसे इसके ऑपोजिट में 35 है तो इसके ऑपोजिट में भी 35 आएगा। If two sides are congruent then their opposite angles और आर आल्सो कॉन्ग्रुएंट, तो ये मैंने 35 लिख दिया। ओके, मालूम क्या करना है? C B F, C B F कहाँ पे? C B F, C B F, ये वाला एंगल मालूम करना है। इसको मैंने एक्स नाम दे दिया, कोई भी नाम दे दो। अच्छा जी, अब ये जो लाइन है ये पैरेलल है। कौन कौन सी लाइन पैरेलल है मैं हाईलाइट करता हूँ, ए बी सी और डी ई एफ जी, ये लाइन पैरेलल है। अब इन पैरेलल लाइन को ये लाइन ज्वाइन कर रही है, ये लाइन ज्वाइन कर रही है, एम आई राइट? अब देखो ये पैरेलल लाइन, येलो लाइन और ग्रीन लाइन, ग्रीन लाइन से आपका यू शेप बन रहा है।
यू शेप बन रहा है, ये एंगल है 102। अभी यू शेप के बारे में मैंने क्या बताया कि अगर यू शेप बने पैरेलल लाइन और ट्रांसवर्सल से तो उनके इंटीरियर एंगल का सम क्या होगा, बोलो 180।
180,
तो ये एंगल क्या बचेगा,
78।
तो आपका रिक्वायर्ड आंसर आ गया 78। अब दूसरा आंसर देखते हैं, A B E, A B E, A B E ये वाला आंसर है, इसको मैंने वाई का नाम दे दिया फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब आपने वाई फाइंड आउट करना है। अच्छा जी, वाई कैसे मालूम होगा मेरे प्यारे बच्चों? ये जेड बन रहा है, अभी मैं बताता हूँ, मैं जो रेड मार्कर से बना रहा हूँ उधर देखिएगा, ये पैरेलल लाइन, ये पैरेलल लाइन, ये इसको ज्वाइन कर रहा है, ये जेड शेप बन गई पैरेलल लाइन से, पैरेलल लाइन से इस तरह की शेप, जेड शेप या एन शेप पैरेलल लाइन से, पैरेलल लाइन और ट्रांसवर्सल से। दिस लाइन इज ट्रांसवर्सल, जो पैरेलल लाइन को ज्वाइन करती है, इट्स कॉल्ड ट्रांसवर्सल। अगर इससे जेड शेप बन जाए तो इनके जो इंटीरियर एंगल होते हैं they are equal, they are said to be alternate angles. तो ये 35 था, अब ये जेड शेप बन रहा है तो ये भी 35 होगा, होगा कि नहीं होगा?
जी सर होगा।
ठीक है। अब ये 102 है, ये एंगल किसके इक्वल होगा? 102 के साथ वाला एडजेसेंट एंगल, 102 का एडजेसेंट एंगल किसके इक्वल होगा? एडजेसेंट एंगल का सम 180 होता है, इन दोनों का सम 180 होगा, तो 102 के साथ वाला एंगल क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों बताओ? 78, योगेश शाबाश, 78। अब ये 78 हो गया, ये पूरा 70 हो गया, ये वाला एंगल निकल जाएगा इससे। अच्छा ये भी छोड़ दो, ये भी निकालने की जरूरत नहीं थी, और आसान कर दिया। ये 70 हो गया, ये 70 है तो ये 110 होगा, ठीक है। अब ये भी तो, ये दूसरी शेप, ये भी तो यू शेप बन रही है, ये पैरेलल लाइन, ये पैरेलल लाइन, ये इसको ज्वाइन कर रहा है, तो 110 है तो वाई क्या हो जाएगा 70। तो बहुत सारे तरीके हैं आंसर को निकालने के। 70 हो गया ये, y is equal to 70, मतलब ए बी ई जो है वो किसके इक्वल है, 70 के इक्वल है, 70 के इक्वल है। कोई प्रॉब्लम मेरे प्यारे बच्चों? वेरी गुड बेटा, 180 माइनस 110, शाबाश। एनी कंफ्यूजन मेरे प्यारे बच्चों? तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को आने चाहिए Angleproperties. इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
एक और example, A, A F G B B G D C, E F E D G are parallelogram. जितनी भी फोर साइडेड शेप है वो सारी पैरेललोग्राम है। पैरेललोग्राम कहता है कि इसके ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं और इंटीरियर एंगल का सम 180 होता है। ये पैरेललोग्राम की डेफिनेशन है। ऑपोजिट साइड पैरेलल होते हैं, ठीक है, और ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं पैरेललोग्राम में। अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं तीसरा एंगल निकाल लूं। इस प्रॉपर्टी को क्या कहेंगे? Sum of all angles at a point, their sum is equal to 360. तो 120 plus 130 plus x is equal to 360. Answer आया 110. वेरी गुड बेटा, 110, 110 आ गया। अब मैंने कहा कि पैरेललोग्राम की कंडीशन ये होती है कि इसके ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। ये 120 है तो ये भी 120 होगा, ये 130 है तो ये भी 130 होगा। अभी मैंने सवाल नहीं देखा है, पहले मैं सारी प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ। ये वन वन टेन है तो ये 70 होगा, सॉरी 110 है तो ये भी 110 होगा। ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एडजेसेंट एंगल का सम माने, अ, sum of interior angle U shape का, ये 120 है तो ये 60 होगा। यू शेप बन रहा है ना, ये,
सर ये यू शेप वाली प्रॉपर्टी फिर से बता दें।
ये देखो यू शेप बन रहा है, ये, ये दो पैरेलल लाइंस हैं, ये पैरेलल लाइंस हैं, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड पैरेलल होती हैं, ठीक है। यू शेप वाली प्रॉपर्टी देखें, ये पैरेलल लाइन और इसको ज्वाइन करने वाली लाइन ट्रांसवर्सल, इनके इंटीरियर एंगल जो होंगे इनका सम एक्स और वाई का सम 180 होगा। अभी 120 था ये तो ये 60 होगा, समझ गए।
ठीक है सर, ठीक है।
अब ये 60 है तो इसका ऑपोजिट 60 होगा पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी के थ्रू। पैरेललोग्राम कहता है ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ठीक है। ये 130 है तो ये होगा 50, पैरेललोग्राम मींस यू शेप वाली प्रॉपर्टी, ये यू शेप बन गया इसका। अगर ये 50 है तो इसके सामने वाला भी
फिफ्टी होगा।
ठीक है, अब ये 110 है तो ये कितना होगा मेरे प्यारे बच्चों? यू शेप वाली प्रॉपर्टी 70, ये 70 है तो
सेवेंटी।
सेवेंटी।
ये, ये 70 है तो इसका ऑपोजिट एंगल क्या होगा?
सेवेंटी।
सेवेंटी।
एक्सीलेंट। तो पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी समझ में आ गई अच्छे तरीके से?
जी सर।
अच्छा जी, 60 और 50 ये एडजेसेंट एंगल के सम क्या होता है? ये 130 है तो ये कितना होगा? 130 के साथ वाला, इन दोनों का सम कितना होता है?
वन एटी, इसका होगा फिफ्टी।
50। अच्छा जी, ये 50 और 60 110 हो गए, ये पूरा 110 हो गया यहाँ तक, तो ये कितना होगा? 70 हो जाएगा। ये स्ट्रेट लाइन बनी हुई है ना ऐसे, ये 60 था, ये 50 था, अब 60 50 110 हो गया तो ये कितना होगा? क्योंकि इन तीनों का सम कितना होता है? इन तीनों का सम होता है माने adjacent angle on the straight line, sum of all adjacent angle on the straight line is equal to 180। एक स्ट्रेट लाइन पे एंगल बन रहे ना ये, इनका सम 180 होता है। अच्छा जी, अब ट्रायंगल जो है, आखिर वाला ट्रायंगल जो है, ये आखिर वाला, इसका ये एंगल कैसे निकलेगा? 70 और 50 120, एच एंगल क्या निकलेगा?
सिक्सटी हो जाएगा।
सिक्सटी।
60। एक्सीलेंट मेरे प्यारे बच्चों, जबरदस्त, शाबाश।
सर।
अब जी मेरा बेटा, अब देख लो क्या क्या मालूम कर रहा है। पहले मालूम कर रहा है बीजीडी, बीजीडी देखो कहाँ पे बीजीडी किसके इक्वल आया, सही है, सही है मेरे बच्चों, ये बीजीडी 110 लिखा हुआ है ना। उसके बाद एबीजी, एबीजी कहाँ है? ABG 50 degree, 50। उसके बाद HFG, HFG, HFG ये पूरा एंगल 70 और 50 का मिला के, 70 और 50 कितना होता है? 120। उसके बाद FHA, FHA 60 degree, ये रहा FHA। आपने आंसर के कॉलम में लिखने सारे आंसर, ठीक है, मैं तो समझाने के लिए लिख रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। Any confusion in this question बेटा?
सर ये सेवेंटी, फिफ्टी और सिक्सटी एक लाइन पे कैसे लाई कर रहे हैं?
70, 50 और ये मैंने सारे एंगल निकाले।
सर ये एफ है जो।
ये H E H F E एक लाइन है ना, स्ट्रेट लाइन, एच एफ सबसे ऊपर वाली जो लाइन है ई, हमने ये एंगल निकाला था, ये 60 था, ठीक है। हमने ये एंगल निकाला था, ये 50 था। फिर ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन पे ना, एक ही जगह एक ही पॉइंट पे तीनों एंगल का सम, माने स्ट्रेट लाइन है ना इसका फाइनल आंसर, तो स्ट्रेट लाइन पूरा एंगल 180 होता है। Sum of all adjacent angle on a straight line is equal to 180, ठीक है।
ओके सर।
तो ये 60 और 50 110 हो गया, तो ये 70 होगा। अच्छा जी, ये थे Angleproperties के question. Any confusion in Angleproperties? कोई भी क्वेश्चन Angleproperties का ऐसा जो समझ में ना आया हो? ये रहा सवाल एक, लास्ट क्वेश्चन। अब ये इरेगुलर पॉलीगॉन है। What is mean by irregular polygon?
जिसके सारे एंगल्स इक्वल नहीं होते।
सारे एंगल्स इक्वल ना हो, सारे साइड्स इक्वल ना हो। An irregular polygon has 22 sides. कितने साइड्स हैं इसके? 22 sides. They're asking to find sum of all interior angle of a 22 sided irregular polygon. मैंने क्या फॉर्मूला बताया था सम ऑफ ऑल एंगल्स का? Sum, sum of all interior angle is equals to क्या बताया था मैंने ऊपर अभी पेंटागन का जो sum of all interior angle निकाला था मैंने, n minus 2 into 180. This is the formula for finding out sum of all interior angle of a polygon. शाबाश MR. Now n is called the number of sides. इस पॉलीगॉन के कितने साइड्स हैं? ये फॉर्मूला रेगुलर या इरेगुलर सब पॉलीगॉन के लिए अप्लाई होगा, ठीक है। इंटीरियर एंगल का जो फॉर्मूला है वो रेगुलर पॉलीगॉन का है, एक्सटीरियर एंगल का जो फॉर्मूला है वो स्पेसिफिकली रेगुलर पॉलीगॉन का है। तो twenty
सर माइनस एट है।
fourteen, twenty two minus eight fourteen into one
sir minus eight.
Sir 8 कहाँ से आया?
eight नहीं टू है, सॉरी, हाँ हाँ वो गलती से आ गया यार, लड़की हो रहे हो भाई।
तो ट्वेंटी होगा।
22 minus 2 is multiply by 180, तो ये आ गया 20 into 180। Am I audible? आवाज आ रही है मेरी? हेलो,